हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं अपने winter Garden के छोटा सा ओवरव्यू देने जा रही हूँ। मैं दस दिन अपने गार्डन से दूर रही हूँ, मतलब घर पर नहीं थी। तो यहाँ पर आई और मेरे प्लांट्स की हालत देखिए कैसी हो गई है। कुछ तो मेरे प्लांट ख़राब हो गए हैं, कुछ ठीक हैं, कुछ में फ्लावरिंग हो रही है बहुत अच्छे से। तो ये देखिए कॉर्नफ्लावर है, इधर मार्गरेटा में सभी बहुत अच्छे से ब्लूमिंग हो रही है। ये येलो वाला मार्गरेटा है और पीछे जबरेना होली हो, इसमें भी देख सकते हैं कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। तो मैं दस ग्यारह दिन यहाँ पर नहीं थी दोस्तों, तो मैं मायके में थी। तो आज आई हूँ तो देखा प्लांट की कंडीशन कुछ अच्छी थी, कुछ ठीक नहीं थी। और इधर देखिए चिली हिबिस्कस और पंचमुखी हिबिस्कस भी खिल रहे हैं बहुत अच्छे से भी, और चिली हिबिस्कस में अभी भी कलियाँ बनी हुई हैं। और इधर वाइट हिबिस्कस है, इधर कॉस्मोस, इधर देख सकते हैं ग्लाडिया कितनी अच्छे से इसमें भी में भी ब्लूमिंग हो रही है। और ये तो सारे अपने आप ही सीड से सब झड़ झड़ करके अपने आप ही हो जाते हैं। इधर मेरा ये ये एक जोरा है, मिनी एक जोरा, ये भी ख़राब हो गया है। और ये जो टॉल वैरायटी वाला एक जोरा है, इसकी भी कुछ कंडीशन ठीक नहीं। और ये जो पिंक एक जोरा है, इसकी भी कंडीशन ख़राब हो गई है। और ये येलो हिबिस्कस है, ये भी देख सकते हैं इसकी कंडीशन कैसी है। और ये ऑरेंज वाला है, ये तो शायद ना ही बचेगा <laughs> शायद लगता है, देखते हैं बचता है या नहीं। इधर कैलेंडुला है, इसमें बहुत अच्छे से ब्लूमिंग हो रही है सभी। तो <clears throat> मैं नहीं थी दोस्तों, तो मेरे हस्बैंड जी ही पानी डाल रहे थे, प्लांट की देख रेख कर रहे थे, जितना हो सका वही किए हैं बस। इधर देखिए ये पिंक कॉर्नफ्लावर है और ये ब्लू है। कॉर्नफ्लावर काफ़ी अच्छे लगते हैं देखने में, तीन कलर्स के हैं, लेकिन पता नहीं वाइट कलर निकल पाएगा या नहीं मेरे पास। और इधर गुलदाउदी सारे ख़राब हो गए हैं, इसमें ब्लैक एफिड्स माहू का अटैक बहुत ज़्यादा हो गया। तो मैं देखती हूँ इन सब की कटिंग सारी करके हटा दूँगी सब नेक्स्ट ईयर के लिए सेव होने के लिए। इधर ये पर्पल पिटूनिया देख सकते हैं कितनी अच्छी ब्लूमिंग कर रही है। और ये सिंक वाला गुलदाउदी है ऑरेंज कलर में, ये भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। और इधर ये डहेलिया, इस साल मैं जितनी भी डहेलिया के प्लांट खरीद करके लाई हूँ दोस्तों, तो वो सारे रेड ही कलर के निकले हैं। और ये जो सूख गए हैं, ख़राब हो गए हैं, ये सारे अगर काट कर नहीं निकालेंगे टाइम से तो इसमें फंगस लग जाएगी, प्लांट ख़राब हो जाएगा, क्योंकि बारिश हो रही है हर जगह पर और माहू का अटैक, एफिड्स का अटैक बहुत ज़्यादा हो रहा है प्लांट पे। तो इसलिए आप अपने प्लांट की समय ज़्यादा केयर करिए, क्योंकि कहीं कहीं पर बारिश भी हो रही है और तेज़ धूप हो रही है और फिर कोहरे भी पड़ रहे हैं, तो इसलिए ब्लैक एफिड्स माहू का अटैक बहुत ज़्यादा होता है। इधर देख सकते हैं मेरे जो कनेर है और जेट्रोफा का प्लांट है, ये भी जेट्रोफा की सारी पत्तियाँ एकदम गिर गई हैं। इसमें पिटूनिया देखिए कितनी अच्छी ज़बरदस्त ब्लूमिंग हुई है पिटूनिया में। तो इस समय आप पेस्टिसाइड का स्प्रे अपने गार्डन में ज़रूर करते रहिए और जो भी सूखे फ्लावर हैं इनको कट करके हटाते रहिए, नहीं तो इससे आपके प्लांट में फंगस बहुत जल्दी अटैक होगा। और पेस्टिसाइड बनाकर या तो होममेड पेस्टिसाइड का स्प्रे करिए या फंगिसाइड का स्प्रे करिए, लेकिन करते रहिए अपने सभी विंटर के प्लांट हो या परमानेंट प्लांट हो, सभी पर करिए। उधर डहेलिया देख सकते हैं, ये भी रेड ही कलर का निकला है। और स्ट्रॉबेरी मेरी देखिए दोस्तों, ये एक तो मेरे बे, बेटे ने हार्वेस्ट कर ली, आते ही रात में हम लोग आए तभी हार्वेस्ट कर चुका था वो आते ही। और अभी दो यहाँ पर पके हुए हैं, थोड़ा और पक जाएं फिर इसको हार्वेस्ट करेंगे। और अच्छे से सब फ्रूटिंग हो रही है, ढेरों सारे फ्रूट्स भी लगे हुए हैं इसमें। और देखती हूँ टाइम निकाल कर मैं सभी इसमें का सारा घास निकालूंगी। और इसमें भी ब्लैक एफिड्स का अटैक हो गया है, थोड़ा इस पर भी नीम ऑयल का स्प्रे करूँगी ताकि जो ब्लैक एफिड्स हैं वो सारे हट जाएं, नहीं तो प्लांट को धीरे धीरे ख़राब कर देगा। और क्योंकि हम लोग खाते हैं तो इस पर नीम ऑयल का ही स्प्रे करना चाहिए, फंगिसाइड का नहीं स्प्रे करना चाहिए, नहीं नहीं तो नुकसान करता है। इधर जो मैंने कटिंग से लगाई थी पिटूनिया, इसमें भी देखिए फूल खिलने लगे हैं। और ये नेस्ट्रिसियम और उधर डेंथस की कटिंग्स भी लग गई है, सारी कटिंग्स। और इधर देख सकते हैं गजानिया भी बहुत अच्छे से ब्लूमिंग कर रही है और बहुत ज़्यादा घास आ गए हैं मेरे सभी प्लांटर्स में। उधर जीनिया जो सीड से मैंने ग्रो किए थे ये भी सूख गए थे थोड़ा, उसकी पत्तियां देख सकते हैं येलो होने लगी। इसमें नेस्ट्रिसियम सीड से ही सब अपने आप ही उग गया था। और मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है फ्रेंड्स, तो इसलिए खांसी भी आ रही है, रोक रोक के मैं वीडियो बना रही हूँ और गला भी बहुत दर्द कर रहा है। और इधर नेस्ट्रिसियम अपने आप ही सीड से सब उग गए हैं। इधर ये देखिए अडेनियम, इसको भी अब फर्टिलाइज़ करना है, इसको निकाल करके पहले फंगिसाइड पानी में डुबो कर रखना है, फिर उसके बाद इसकी सॉइल फिर अच्छे बनानी है। और इधर देखिए मेरे कोलियस और ये मेरे हिबिस्कस दो, ये भी ख़राब हो चुके हैं, इनकी भी कंडीशन ठीक नहीं है और पानी सूखे थे सारे। देखती हूँ फिर से इनमें खाद डालूंगी, निराई गुड़ाई करूँगी इसकी, इसको फिर से प्रून करूँगी, देखते हैं सही होता है या नहीं। पता नहीं क्यों मेरे सारे हिबिस्कस जो हाइब्रिड होते हैं तो वो धीरे धीरे अपने आप ही ऐसे ख़राब हो जा रहे हैं। और इधर विनेडियम है, इधर देखिए सपनेरिया, इसमें भी एक हिबिस्कस लगा हुआ था लेकिन वो भी ख़राब हो गया। और सपनेरिया में देख सकते हैं कलियां कितनी ढेरों सारी बनी हैं, इसमें पिंक कलर के छोटे छोटे फ्लावर खिलते हैं जो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इधर विनेडियम और डायमोफ्टिका है एक, इधर देखिए इसमें भी अब कलियां आने लगी हैं। और विनेडियम दो कलर के हैं मेरे पास, एक वाइट है और एक ऑरेंज है और इधर पिंक कॉर्नफ्लावर शायद निकल रहा है। और इधर सभी कॉर्नफ्लावर है। इधर जो आइसलैंड पॉपी है, कैलिफ़ोर्निया पॉपी है शायद ये। ये वाला इधर कैलिफ़ोर्निया पॉपी है, इसमें भी पानी सूख गया था तो इसमें फिर से मैं आई सभी पौधों में पहले पानी डाली हूँ। इधर ये देखिए सपनेरिया ऐसे ही पिंक कलर का ये खिलता है, छोटे छोटे बुके की तरह बिल्कुल लगता है। और इधर देखिए सब मैरीगोल्ड और इधर डेंथस है, जो डेंथस बेबी पिंक है, ऑनलाइन मैंने सीड ली थी इसकी, वही है सब। इसमें भी ब्लूमिंग अच्छे से होने लगी है। इधर फ्लॉक्स है, इसमें भी कलियां आने लगी हैं, इसकी भी सारी जो पत्तियां थी येलो येलो होने लगी हैं, झुकी झुकी सी थी सारी पत्तियां। और देखते हैं इसकी निराई गुड़ाई करेंगे, फिर खाद डालेंगे इसमें। और इधर गजानिया जो कटिंग से मैंने लगाई थी, इसमें भी कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। इधर एक वाइट कलर की जीनिया है और इधर वर्बीना जो मैंने ऑनलाइन सीड से लगाया था। और इधर ये स्टॉक है, सभी बहुत अच्छे से चल रहे हैं। इधर देखिए सारे डहलिया है और नेस्ट्रिसियम पीछे है। नेस्ट्रिसियम में कितनी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है। इधर अलाइसम भी है, उसमें भी ब्लूमिंग है, लेकिन मेरे गार्डन में बहुत ज़बरदस्त घास हो गई हैं फ्रेंड्स। इनकी निराई गुड़ाई करते करते मुझे दो दिन लग जाएंगे, तीन दिन। और इधर डहलिया है सभी, जो मैं ऑनलाइन सीड ली थी दोस्तों तो वो सारे येलो ही निकल गए हैं, और जो मैं नर्सरी से ली थी वो सारे रेड ही कलर के निकल गए हैं। इस बार दूसरे कलर के मेरे डहलिया नहीं निकल पाए हैं। इधर ये नेस्ट्रिसियम बहुत अच्छे से ब्लूमिंग हो रही है। इधर आइस फ्लावर देख लीजिए, इसमें भी कई कलर्स के निकल करके आए हैं सभी। ये वाइट पिंक है, ये क्रीम कलर का पिंक में है और वाइट कलर में खिला हुआ है। इधर देखिए ये क्रीम कलर का है और बहुत खूबसूरत लगते हैं आइस प्लांट। और इधर देखिए ये भी स्टॉक ही है, मेरे पास, मेरे समझ में नहीं आ रहा है, किसी ने दिया था इसका सीड मुझे, आगरा से हैं वो। मैंने इनको दिखाया भी था, मतलब सीड जब मिला था मुझे तो मैं वीडियो भी इनका बना करके डाली हूँ, तो वही दिए थे, मैं नाम भूल गई हूँ। इधर सब देखिए ये नेस्ट्रिसियम, इधर ये मार्गरेटा सब मैंने लगाया है, रखा है इधर। इधर जबरेना होली होक है। और इधर ये देखिए सारे सारे प्लांट ऐसे मैंने लगा करके रखे। इधर डॉग फ्लावर है और कार्नेशन है और एक ये इधर मेरा गुलाब का प्लांट था, ये ख़राब हो गया है। और डेजी देखिए, डेजी बहुत अच्छी इसमें ग्रोथ कर ली थी, लेकिन मैं थी नहीं, सारे डेजी मेरे सूख गए। और मैंने, क्योंकि ये बहुत फैलते हैं तो इसलिए मैंने इसको टायर प्लांटर में ही लगा करके गई थी और ग्रोथ बहुत अच्छी हो गई थी इनकी। और इधर ये अजूबा, इसमें भी ब्लूमिंग बहुत अच्छे से हो रही है, फर्स्ट टाइम इसमें ब्लूमिंग हुई है। और इधर ग्लाडिया है, इधर पिंक हिबिस्कस जो कटिंग से मैंने लगाई थी, इसमें भी कलियाँ बनने लगी हैं। और इधर कॉस्मोस पिंक कलर, इधर डॉग फ्लावर है और गजानिया है जो कटिंग से मैंने लगाया था। इधर ये वर्बीना, ये भी सूख गई हैं, इसकी पत्तियाँ सब सिकुड़ सी गई हैं। डॉग फ्लावर है, डेंथस, कार्नेशन सभी इधर हैं। और डहेलिया भी है इधर, नेस्टिसियम, इसमें प्लांट से ज़्यादा तो घास ही सब निकल आए हैं। अब इनकी निराई गुड़ाई करते करते काफ़ी टाइम लगेगा मुझको। और तबीयत भी ठीक नहीं है दोस्तों, तो इसलिए गला थोड़ा मेरा बैठा हुआ है, सर्दी जुकाम खांसी से परेशान हूँ। और इधर ये कॉस्मोस वाइट पिंक और एक नीचे जीनिया है पिंक कलर का, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है जीनिया। देखिए ये सीड से ही सब अपने आप ही हो गए थे। इधर मेथी, मेथी में देखिए भौरे कितने मज़े ले रहा है, देख सकते हैं आप सब। तो वीडियो अच्छा लगे friends please like share comments कर दीजिएगा। न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँच पहुँच सके। इधर देखिए मेरे कलांचो, सभी में कलियाँ कितनी अच्छी बनी हुई हैं, ब्लूमिंग भी हो रही है। और शायद मेरा पर्पल कलर वाला जो था वो ख़राब हो गया है मेरा कलांचो। इधर ये पत्ती से जो मैंने ग्रो की थी तो इसको मैं शायद पानी डाल रही थी तभी इसकी जो जड़ थी टूट गई, जड़ बन गया था इसमें, लेकिन मेरी गलती की वजह से ही ये इसकी जड़ जो नीचे है वो टूट गई थी। अब शायद ये इसमें से ना ही प्लांट निकलेगा दूसरा, क्योंकि बहुत अच्छे से इसमें जड़ें भी बन गई थी। अब शायद ख़राब हो जाएगा ये पत्ती भी, लेकिन प्लांट दूसरा नहीं बन पाए। ये शायद पत्ती ख़राब हो गई है, नहीं निकला इसमें से कोई भी प्लांट। और मेरे सकुलेंट कुछ मैं पत्तियाँ मायके में ही भूल गई, वहाँ भी रखी थी कुछ पत्तियाँ दूसरे प्लांट की थी, लेकिन जल्दी जल्दी में मैं भूल गई वहीं पर। फिर कभी जाएंगे तो लेकर आएंगे। इधर ये मेरा देखिए बेबी सनरोज का प्लांट है, पीछे फर्न है। और सारे प्लांट का वीडियो मैं नहीं बना पाऊँगी दोस्तों। इधर वर्बीनिया हैंगिंग बास्केट में मैंने लगा कर रखा था, इसकी भी कंडीशन ख़राब हो गई है। नेस्टिसियम, इसकी भी पत्तियाँ येलो सब होने लगी हैं, देख सकते हैं। पानी सब सारे में सूखा था, मैं आई फिर डाली। इधर पिटूनिया में लगा करके रखी थी, इसकी कंडीशन देख लीजिए आप सब। और तो फिर चलते हैं फ्रेंड्स, ओके बाय।